नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे मैं आप सभी के साथ बात करूंगा टाटा पावर के स्टॉक के बारे में। सबसे पहले तो कुछ स्टॉक्स हैं जो न्यूज में है, खबरों में, उसके बारे में आपको बताना चाहूंगा। यहाँ पे दो तीन स्टॉक्स हैं जिनके बारे में अपडेट और न्यूज आती हुई दिख रही है। पहले तो आपको मैंने कल ही बता दिया था, आज ऑटो सेक्टर के नंबर आएंगे, यानी कि जो उन्होंने मंथ ऑन मंथ बेसिस पे नंबर्स आते हैं कि कितनी यूनिट सेल हुई हैं। तो नवंबर मंथ, सॉरी दिसंबर मंथ के नंबर्स आ चुके हैं, तो मैक्सिमम आपने देख ही लिए होंगे, चाहे वो बजाज ऑटो हो, एस्कॉर्ट्स हो, या फिर वो आइशर मोटर हो, एम एन एम हो, ये सारे अपने नंबर्स पेश करते हुए दिखे हैं। हीरो मोटोकॉर्प भी अपने नंबर पेश करता हुआ दिखा है। रिसेंटली अभी कैपेसिटी इंफ्रा को लगभग 203 करोड़ का ऑर्डर मिला है, जिसके बाद स्टॉक 3.5% ऊपर है। एस एस डब्ल्यू एल लगभग प्रमोटर्स ने 1.15% स्टेक जो प्लेज था उसको रिलीज करा, यानी कि जो शेयर्स गिरवी रखे थे उनको निकाला है बाहर, तो स्टॉक में अच्छा मूव दिख रहा है, 3% के ऊपर ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। परसिस्टेंट सिस्टम के लिए कुछ खबरें आती हुई दिखी हैं। Company says leverages Microsoft tech for richer employee engagement, nimble decision making and building innovative industry solution. तो ज्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है, लेकिन यहां मैं आप सभी के साथ बात करूंगा टाटा पावर के स्टॉक के बारे में। उससे पहले मैं आपको मार्केट के बारे में बताऊं तो 18,183 के लेवल्स पे अभी भी निफ्टी ट्रेड करती हुई दिख रही है, कुछ ऊपर नहीं कुछ नीचे नहीं। 18,200 के ऊपर निकल के क्लोजिंग मिलती, आ, क्लोजिंग कर रहा हूं, 18,200 के ऊपर निकलती है मार्केट और टिकती है, तो कहीं ना कहीं एक शॉर्ट कवरिंग बन सकती है 50 से 60 पॉइंट्स की। और जब तक 18,000 के नी-, 18,200 के नीचे है, ज्यादा कुछ मोमेंटम में नहीं रहेगा मार्केट। यही मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था अभी। अब आते हैं स्टॉक्स पे। तो स्टॉक की बात करें तो टाटा पावर के बारे में आप सभी के साथ बात करना चाहता हूं। 2022 का एक आप कह सकते हैं कंसोलिडेशन वाला माहौल रहा पूरा का पूरा सेशन। नेगेटिव रिटर्न्स तो नहीं कहूंगा मैं, नेगेटिव रिटर्न्स मींस होता है कि आपको स्टॉक ने मतलब ज्यादा गर-, बड़ा घाटा दे दिया। तो मैं, अगर मैं 2022 की बात करूं तो 5% नेगेटिव है। पूरी साल कंसोलिडेशन दिखा आपको स्टॉक में, range bound consolidation, time frame का, टाइम वाइज कंसोलिडेशन हो गया, प्राइस वाइज तो नहीं कहूंगा करेक्शन, प्राइस वाइज भी कंसोलिडेशन हो गया, टाइम वाइज भी कंसोलिडेशन हो गया। ना प्राइस वाइज करेक्शन हुआ ना टाइम वाइज करेक्शन हुआ। और टाइम देखिए, एक, एक चीज शेयर सिंपल सी बात बोलूंगा, अगर आप लॉन्ग टर्म निवेशक हो तो, और जिंदगी भर याद रखना, गांठ बांध लेना इस बात को, एक अच्छा स्टॉक या फिर एक खराब स्टॉक, खराब और अच्छा कैसे चुने? कंपनी के फाइनेंशियल से। Company quarter on quarter basis पे अच्छा कर रही है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंटिन्यू अच्छा कर रही है, और स्टॉक का प्राइस कंटिन्यू कंसोलिडेट कर रहा है। तो अगर अच्छा केस है तो यहाँ 1 साल, 2 साल, 3 साल, 5 साल, जितना बड़ा कंसोलिडेशन होगा उतने बड़े रिटर्न्स आएंगे। जब चलना शुरू होगा ना तो एक बार में मल्टी बैगर बन जाएगा, वो 10 गुना 15 गुना हो जाएगा, ठीक है। अगर नंबर्स कंटिन्यू अच्छे आ रहे हैं और स्टॉक कंसोलिडेट ही करता जा रहा है, यानी कि अपनी कंपनी के प्रॉफिट पे स्टॉक का प्राइस रिएक्शन ही नहीं दे रहा है, ठीक है, अब आते हैं दूसरे केस में, एक कंपनी है जो खराब परफॉर्मेंस कंटिन्यू जारी रख रही है बट स्टॉक गिर नहीं रहा है और कंसोलिडेट होता जा रहा है। जितना ज्यादा कंसोलिडेट होगा उतनी बड़ी गिरावट आएगी। हालाँकि नेगेटिव साइड पे ऐसा नहीं होता है, नंबर्स खराब है तुरंत पिटाई पड़ती है स्टॉक मार्केट में, यहाँ पे किसी को बख्शा नहीं जाता। लेकिन अगर नंबर्स अच्छे आ रहे हैं और कंसोलिडेट हो रहा है तो समझ लो वो कुछ बड़ा करेगा। अब टाटा पावर की बात करें तो नंबर्स के मामले में कहीं से कहीं तक खराब नहीं दिखता, लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छा ही दिखता है। कंटिन्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूं, लगभग पिचहत्तर हजार करोड़ का केपेक्स प्लान चल रहा है कंपनी का एफ वाई ट्वेंटी फाइव यानी दो हजार पच्चीस तक के लिए। कंपनी की बात करें तो रिन्यूएबल्स में कंपनी काफी इंटरेस्टेड है और उस पर काफी काम भी कर रही है। कंपनी ने अभी रिसेंटली 14,000 करोड़ का केपेक्स करा था 2022 में, जिसमें से 10,000 करोड़ का केपेक्स रिन्यूएबल्स में करा। कंपनी की बात करूं तो 211 रुपए के प्राइस पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और जो रेंज है उस रेंज के निचले स्तर पे मुझे कहीं ना कहीं दिख रहा है। अगर आप कहें कि एक साल में कुछ नहीं करा तो मैं कहूंगा आप थोड़ा लंबा समय का देखिए, और दो साल की बात करें तो स्टॉक ने आपको 168% के दिए हैं रिटर्न्स और पांच साल में 111% के। एक बड़ी कंसोलिडेशन के बाद 2020 के कोविड के बाद से ब्रेकआउट हुआ और स्टॉक में वहां मल्टी बैगर बना शेयर, लगभग तीस रुपए वाले शेयर आपके लिए ढाई सौ रुपए का हो गया। लॉन्ग टर्म पर्पस के हिसाब से मुझे लगता है definitely hold and buy stock है। एंड शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये स्टॉक अच्छी खासी कंसोलिडेशन रेंज में अभी भी घूम रहा है। नीचे में 196 200 लेवल एक ऐसा है जहां पे बहुत अच्छा स्टॉक में बेस सपोर्ट है। अगर मार्केट में कुछ बड़ी करेक्शन नहीं आती तो डेफिनेटली स्टॉक वो लेवल नीचे में ब्रेक नहीं करेगा। और ट्रेडिंग पर्पस से या फिर शॉर्ट टर्म के पर्पस से मुझे लगता है दोबारा से स्टॉक अपनी रेंज के मिड रेंज में पहुंचेगा, 225 230 के रेंज जो है स्टॉक की। यहां से पहला टारगेट 218 का, दूसरा 224 का, और उसके बाद वही रेंज आ जाएगी 230, 235, फिर नीचे 220, 200, उस रेंज में स्टॉक घूमता रहेगा। लॉन्ग टर्म के हिसाब से होल्ड बाय है। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के हिसाब से मुझे लगता है आपको इन लेवल्स पे बेचना नहीं चाहिए। ऊपर में दोबारा स्टॉक 216, 217 दिखा सकता है। अब थोड़ी सी स्क्रीनर पे जाके स्टॉक की डिटेलिंग कर लेते हैं। डिटेलिंग मींस की स्टॉक में जो जो थोड़ी बहुत चीजें देखने वाली होती हैं वो देख लेते हैं। <clears throat> 67,000 करोड़ का मार्केट कैप, 298 का 52 वीक हाई, 190 का 52 वीक लो, लोज पे ट्रेड कर रहा है ऑलमोस्ट। स्टॉक का पीई 26 का है, बुक वैल्यू 80 रुपीज के, यानी ऑलमोस्ट 3 टाइम्स की बुक वैल्यू पे मैं कह सकता हूँ, 3 टाइम्स पे भी नहीं कह सकता इनफैक्ट अब तो 2.5 टाइम्स की बुक वैल्यू पे। रिटर्न ऑन इक्विटी 8.42 का, रिटर्न ऑन कैपिटल 9.3% का, फेस वैल्यू 1 की है कंपनी की। अगर इसका पीयर कंपैरिजन करें तो टाटा पावर सही दिख रहा है 26 पे, बाकी पावर स्टॉक से थोड़ा सा महंगा है, चाहे वो पावर ग्रिड हो या फिर वो एनटीपीसी हो, बट वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं सरकारी कंपनी पड़ जाती है, बाकी तो स्टॉक ठीक दिखता है, मुझे कोई इशू नहीं है यहाँ पे। प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी ने सितंबर क्वार्टर में 935 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट करा था, जून में 884 करोड़ का, मार्च में 632 करोड़ का, तो प्रॉफिट कंटिन्यू राइज हो रहा है। अगर कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखूं 3 साल की तो 104% की दिखती है, 5 साल की 9% की दिखती है, तो ठीक है, कोई इशू नहीं है। और अगर मैं इसके शेयर के रिजर्व्स देखूं तो twenty two thousand, twenty five thousand crore के हैं, लेकिन बोरोइंग्स कंपनी के पास अच्छी खासी है 53,000 करोड़ की, तो डेट टू इक्विटी रेशियो काफी हायर है। और लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स इसमें से थर्टी थाउजेंड करोड़ के समथिंग है, शॉर्ट टर्म नाइनटीन थाउजेंड करोड़ की है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी चेक कर लेते हैं। प्रमोटर्स 46.86% होल्ड करते हैं, F I I ten point one zero percent hold करते हैं, डी I fourteen point seven zero और रिटेल इन्वेस्टर्स पब्लिक लगभग 28% होल्ड करती है। तो ये होगी मेरी वीडियो इस समय। होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.